एकमात्र आस हो। उठो, उठो और अपने अस्तित्व को संभालो, उठो और अपने अस्तित्व को संभालो, केवल एक दिन के लिए नहीं, केवल एक दिन के लिए नहीं, हर दिन के लिए तुम खास हो, तुम खास हो। <clears throat> मैं मातृशक्ति को नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ और कहना चाहता हूँ कि मातृशक्ति और महिलाएं वो हर क्षेत्र में, आज कोई क्षेत्र ऐसा बचा नहीं है जहाँ मातृशक्ति पीछे हो। और उन्होंने अगर कुछ ठान लिया, संकल्प ले लिया, तो कोई आगे बढ़ने से उनको रोक भी नहीं पाया है। यदि हाथ में लेखनी ले लें तो वो वेद की ऋचाएं बन जाती हैं और रच देती हैं, और तलवार ले लें तो धरा को, जो धरा का मानचित्र है, उसे भी बदल देती है। मातृशक्ति के अंदर हमारी इतनी ताकत है, इसीलिए हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि जहाँ भी नारी की पूजा होती है या जहाँ उनका वास होता है, वहाँ स्वयं भगवान भी जो है विचरण करते हैं, भगवान भी वहाँ पर अपना वास बनाते हैं। यही कारण है कि आज हमारी जो भारतीय सनातन संस्कृति में नारी को हमेशा एक ऊपर का दर्जा, देवी का दर्जा प्राप्त है। और वेदों में भी महिलाओं से आह्वान करते हुए कहा है कि सक्षम हो, समर्थ हो और राष्ट्र को दिशा देने का काम करे। वो चाहे जिस रूप में हो, माँ के रूप में हो, पत्नी के रूप में हो, बहन के रूप में हो, हर रूप में नारी ने हमेशा देश को दिशा देने का काम किया है। आज कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां वो पीछे हों और हर क्षेत्र में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हैं, लगातार अपनी भूमिका को आगे बढ़ा रही हूँ। आज चाहे घर हो, युद्ध का मैदान हो, या समाज का क्षेत्र हो, राजनीति का क्षेत्र हो, सिनेमा हो, वैज्ञानिक क्षेत्र हो, कृषि कृषि और शिक्षा का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, हर जगह महिलाओं ने, मातृशक्ति ने अपने आप को साबित किया है, अपने आप को दिखाया है कि उनको जो भी भूमिका मिलेगी, हर भूमिका में उन्होंने अपने आप को साबित करने का काम किया है। मुझे प्रसन्नता है कि आज प्रदेश के दुर्गम गांव-गांव में हमारी जो मातृशक्ति है वो आजीविका के आजीविका के क्षेत्र में अनेकों कार्यों को अंजाम दे रही हैं। चाहे वो आज सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाकर हो या कुटीर उद्योग, लघु उद्योग के जरिए ग्रामीण अर्थव्यवस्था को जहां एक और गति मिल रही है, एक और ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था आगे बढ़ रही है, वहीं मैं <clears throat> अनेकों स्थानों पर गया हूं और अनेकों स्थानों पर मैंने देखा है कि जो हमारी मातृशक्ति के विभिन्न प्रकार के चलने वाले समूह हैं, स्वयं सहायता समूह हैं, उनके माध्यम से जहां वो स्वयं का रोजगार बना रही हैं, स्वयं का रोजगार खड़ा कर रही हैं, वहां वहीं अनेकों लोगों को भी अपने रोजगार से, उस स्वरोजगार से जोड़ने का काम बहुत सफलतापूर्वक कर रही हैं। पिछले दिनों आ, मैं अल्मोड़ा के हवालबाग में आ, दो साल से लगातार मैं जा रहा हूं और रेखा जी भी साथ में रहती हैं, और एक साल में वहाँ पर मातृशक्ति ने एकदम से उस इंक्यूबेटर्स के माध्यम से जो ऋण लेकर ऋण लेकर अपना काम कर रहे हैं हमारी मातृशक्ति और बहुत सारे स्टार्टअप के समूह, उन्होंने एक साल पहले उनकी छः करोड़ का ऋण टोटल वहाँ पर जितने भी स्वयं सहायता समूह या स्टार्टअप या अन्य जो कुटीर उद्योग चला रहे हैं, छः करोड़ का ऋण लिया था 2021 में। और मैं एक साल बाद जब मैं वहाँ पर गया तो मुझे आप सबको बताते हुए खुशी हो रही है कि एक साल के अंदर तीन गुने की वृद्धि करी है और 20 करोड़ से भी ज़्यादा ऋण लेकर अपना काम कर रही हैं। और एक जगह पर तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा जब उन्होंने हिलांस और हमारा जो <clears throat> हिमाद्री के जो ब्रांड के जरिए वो अपना उत्पाद बाजार में लाती हैं, बाजार में बेचने का काम करती हैं, तो बहुत खुश होकर मेरा हाथ पकड़ के कहने लगी कि चलिए अंदर आइए, अंदर आइए। मैं अंदर गया तो उन्होंने मुझे बहुत सारा जो है अपना पैकेट वगैरह दिया। तो मैंने कहा इतना पैकेट दे रही हैं, लग रहा है बहुत कमाई हो रही है। <laughs> तो उन्होंने कहा कि हाँ, एक साल में हमने 27 लाख रुपए कमाए उस पूरे समूह ने। तो ये अनेकों ऐसी सफलता की कहानियाँ हैं। और अच्छा ये भी लगा मुझे कि जो कोरोना महामारी के दौरान जब ये बहुत सारा उत्पाद बना नहीं पाई, बनाई तो बनाया तो वो बिक नहीं पाया, कच्चा सामान जो आया था वो ख़राब हो रहा था, तो ऐसे समय में हम लोगों ने एक सौ उन्नीस करोड़ रुपया इन स्वयं सहायता समूह को पैकेज के रूप में, सहायता के रूप में हमने प्रदान किया था। तो, तो बहुत जगह पर उन्होंने हमको बोला कि आप लोगों ने जो हमको 2021 में जो पैकेज दिया था, उस पैकेज के कारण से हमको बहुत आसानी हुई, नहीं तो हमको परेशानी हो जाती। तो जगह जगह पर मैं जहाँ भी स्टॉलों के अंदर जाता हूँ, अभी राष्ट्रपति जी जब आई थी तो राष्ट्रपति जी के सामने भी उन्होंने बोला, देहरादून में दून स्कूल में जो उनका स्टॉल लगा था, बोले कि आप लोगों ने उस समय जो हमारी सहायता करी उसके कारण से हमको बड़ा लाभ हुआ।
तो ऐसे आज महिलाओं के पास जो है कौशल की, उद्यम की किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। अब यही कौशल और यही जो आपका उद्यम है, उनके और उनके परिवारों के साथ-साथ आर्थिकी को भी एक नई शक्ति प्रदान कर रहा है। और पहले के समय में देखिए, महिलाओं के पास, खासकर गरीब महिलाओं के पास बैंक के खाते नहीं होते थे। होते थे? नहीं होते थे ना? होते थे क्या नहीं होते थे? 2014 से पहले होते थे। मोदी जी के बनने के बाद बैंक में खाते खुले। इस कारण से आज जो आर्थिक रूप से जो आत्मनिर्भर नहीं थी हमारी मातृशक्ति, उन सभी को ये मौका आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने दिया और उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद देश भर में करीब 23 करोड़ महिलाओं को जनधन खातों के जरिए बैंक के, बैंकों के खातों से अभी तक जोड़ा जा चुका है। आज प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व वाली सरकार ने प्रत्येक क्षेत्र में उनका विशेष फोकस रहा है कि मातृशक्ति आगे आए और उनको बढ़ाने का कार्य लगातार किया जा रहा है। आज चाहे वो वित्तीय समावेश हो, सामाजिक सुरक्षा हो, गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा से लेकर आवास, शिक्षा, उद्यमिता तक हमारी नारी शक्ति जो भारत की विकास यात्रा में सबसे आगे रखने के लिए कई प्रयास किए गए हैं, ये प्रयास आने वाले समय में और भी अधिक उत्साह के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी का जो नया <clears throat> बजट आया है, इस वर्ष का आम बजट, उस बजट में भी मातृशक्ति को हमेशा प्रमुख स्थान देकर उनको आगे बढ़ाने का प्रावधान इस आम बजट में भी किया गया है। आज उज्ज्वला योजना, हर घर नल से जल, शौचालयों का निर्माण, ये सभी कार्य इसके उदाहरण हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इस प्रकार से चाहे आज कोई क्षेत्र हो, चाहे आज वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में मातृशक्ति को पूरी तरह से आत्मनिर्भर बनाकर उनको उनके पैरों पर खड़ा करने का काम तेजी से हुआ है। हमने भी आज सरकारी नौकरियों में आप सभी को 30% आरक्षण का संपूर्ण लाभ देने के लिए <clears throat> तेज गति से काम किया है। उससे आप हमारी प्रतिबद्धता भी समझ सकते हैं। अभी देहरादून में एक घटना हुई है जो बड़ी दुखद है कि एक हफ्ते पहले जिस प्रकार से हमारी बुजुर्ग बुजुर्ग मातृशक्ति को जिस प्रकार से हत्या की गई है, मैं पुलिस के विभाग के लोगों से भी कहना चाहूँगा कि एक हफ्ते के अंदर इसका खुलासा होना चाहिए, एक हफ्ते के अंदर उसका पता होना चाहिए, अन्यथा निश्चित रूप से जो लोग भी वो जिम्मेदार होंगे उनकी जिम्मेदारियों को हम तय करने का काम भी करेंगे। आज प्रदेश की समस्त माताओं और बहनों के अथक परिश्रम से जहां एक ओर आर्थिक रूप से अपने आप को आत्मनिर्भर बनाने का कार्य किया गया है, वहीं देवभूमि की सभ्यता और संस्कृति को भी आगे बढ़ाने का काम, जीवंत रखने का काम लगातार हुआ हो रहा है। मैं अपनी सभी बहनों से कहना चाहता हूं, हमारा लक्ष्य है उत्तराखंड को हिंदुस्तान का श्रेष्ठ राज्य बनाना, और इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हमें आप सबका आशीर्वाद चाहिए, अपनी मातृशक्ति की शुभकामनाएं चाहिए, उनका आशीर्वाद चाहिए और आपका समर्थन भी चाहिए। तो निश्चित रूप से हम हिंदुस्तान के श्रेष्ठ राज्यों में शामिल होंगे। एक एक करके हम अनेकों क्षेत्रों में आगे बढ़ रहे हैं। आज जो जब भारत के संपूर्ण भारतवर्ष की समीक्षा होती है देश के अंदर, तो बहुत सारे क्षेत्रों में हम आज आगे भी आ गए हैं। अभी अमृत सरोवर योजना की समीक्षा हो रही थी, उस पर हम देश के दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर हमारा स्थान आया है। अभी कर्तव्य पथ पर जो पहली परेड हुई, ऐतिहासिक परेड तेईस सालों में उत्तराखंड राज्य की स्थापना के बाद, तो उसमें भी हमारे राज्य की जो मानसखंड की झांकी थी, इस बार हम सब के लिए बड़े गौरव की बात है कि हमको पहला स्थान पूरे देश के अंदर प्राप्त हुआ है। तो इस प्रकार से धीरे धीरे हम हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं और हमारा संकल्प है, जो विकल्प रहित संकल्प है, उसको लेकर हम आगे बढ़ें और हर एक उत्तराखंड के रहने वाले भाई बहन के मन में यह विश्वास का भाव पैदा होना चाहिए, एक विश्वास अडिग होना चाहिए कि हमको जहाँ देवों की कृपा हमारे ऊपर है, जहाँ पर ये पूरी पूरा उत्तराखंड देवभूमि है। जब लोग कहते हैं कि साहब हम उत्तराखंड में कौन से डेस्टिनेशन में जाएं, तो मैं बहुत स्वच्छंद होकर कहता हूं कि उत्तराखंड के आप किसी कोने में जाइए, हर कोना एक डेस्टिनेशन है, हर कोना एक नया हमारा स्थल है जहां जाया जा सकता है, जहां उसको देखा जा सकता है और जहां पूरा देवभूमि देवों की कृपा से आच्छादित है, नदियों से आच्छादित है। देखिए पूरे संपूर्ण भारत को अभी एक पत्रकार मित्र ने मुझसे पूछा कि आप पहाड़ की पानी और जवानी के बारे में क्या कहेंगे, तो मैंने कहा कि पहाड़ का पानी, उस दिन संयोग से मैं टिहरी झील पर था, तो मैंने कहा देखिए आप ये झील देख रहे हैं, ये पहाड़ का पानी है, ये जहाँ हम यहाँ इससे ऊर्जा का उत्पादन कर रहे हैं, ऊर्जा प्राप्त हो रही है, वहीं ये पानी संपूर्ण देश को जो है कहीं पीने का काम, कहीं सींचने का काम संपूर्ण देश के काम आ रहा है। उसी प्रकार से पहाड़ की जो जवानी है, पहाड़ के साथ साथ पूरे देश के अनेकों क्षेत्रों में जाकर राष्ट्र को मजबूत करने का कार्य, देश की सीमाओं की रक्षा करने का काम भी पहाड़ की जवानी कर रही है। तो हर क्षेत्र में हमारे उत्तराखंड के लोगों की जब हम बात करते हैं तो देश का कोना हो या विदेश हो, ऐसी कोई जगह नहीं होती। मैं देश के अंदर अनेकों स्थानों पर जाता हूँ तो हर जगह मुझे उत्तराखंड के लोग मिलते हैं और हर प्रमुख जगह पर मिलते हैं। हम उनसे अब लगातार मेरा प्रयास है, मैं कहता हूँ कि भाई आप लोग उत्तराखंड आइए, उत्तराखंड के योगदान में अपना भी आप योगदान सुनिश्चित करिए, आप अपने पूर्वजों की भूमि में आइए और रिवर्स माइग्रेशन, आपने देश दुनिया में अपना नाम किया है तो आप उस जगह पर भी आइए जहाँ से आपकी जड़ें हैं, जहाँ आपके पूर्वजों ने इसको बनाने का काम किया है। और मुझे बड़ा अच्छा लगा, मैं अभी पिछले दिनों तिवाड़ गांव में गया था, टेहरी में, पूरी पूरे मतलब गांव की मातृशक्ति क्या गजब काम कर रही है। पूरा का पूरा गांव होम स्टे से जुड़ा हुआ है। और मैंने यह भी पिछले दिनों प्रयास किया कि मैं जहां भी जाऊं एक जगह किसी न किसी होम स्टे में रुकूं और उसके कारण से जहां हमारी मातृशक्ति को एक थोड़ा उनके जो काम हो रहे हैं उस काम में किसी न किसी प्रकार से मैं भी अपना सहयोग दे पाऊँ। तो मैं दो जगह पर गया और मुझे लगा कि हमारी मातृशक्ति बहुत परिश्रम कर रही हैं, माताएं बहनें बहुत, चूँकि उनके परिवार के लोगों ने होम स्टे खोले हैं, एक तो पूरा का पूरा गांव होम स्टे है, लेकिन ये तभी संभव हो पा रहा है जब घर की माताएं बहनें भी उसमें संपूर्ण अपना सहयोग कर रही हैं। धीरे धीरे ये हमारी आजीविका का भी एक बड़ा माध्यम बन रही है, आजीविका भी बन रही है, आर्थिकी भी बन रही है, वहाँ के लोगों को रोजगार भी मिल रहा है और ये क्षेत्र में हर जगह लोग इसकी ओर आकर्षित हो रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि ये महिला सुरक्षा सप्ताह कार्यक्रम हमारी जो सरकार है उसका सशक्त मातृशक्ति सशक्त राज्य के संकल्प को पूरा करने में सहायक सिद्ध होगा। आज यहाँ पर मैं कुछ बहनें भावुक हो रही हैं, मैं समझ सकता हूँ कि वह निश्चित रूप से जिस प्रकार की पीड़ा से गुजरी हैं उसके बावजूद भी आपने अपने आप को मजबूती से अपने स्थान पर खड़ा रखा है। निश्चित रूप से एक नया इतिहास बनाने की ओर आप सब आगे बढ़ रही हैं। और भगवान कई बात कष्ट देते हैं और कष्ट देने के बाद उसका रास्ता भी भगवान ही निकालते हैं। हमको <clears throat> बहुत चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती हैं। भाग्य आ, हमारे हाथ में नहीं होता है। कुछ चीज़ें भाग्य द्वारा पहले से ही रचित हैं, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। हाँ, हमारा जो काम है कि हम अपने को रुकने न दें, हम अपने को थमने न दें, हमारी गति न रुके, हम लगातार आगे बढ़ते जाएं। और मुझे पूरा, मैं इस मंच से दावे से कह सकता हूँ कि दुनिया के अंदर, इस दुनिया में, इस धरा पर अगर एक पत्ता भी हिलता है, एक कण भी इधर से उधर होता है, तो वो भगवान की मर्जी के बिना नहीं हो सकता है। इसलिए भगवान के द्वारा सभी कुछ रचित हैं, उस पर केवल और केवल हमारा काम है कि हम अपना कर्म करते रहें। इसीलिए भगवान ने तब भी कहा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, यानी कि कर्म करते रहिए, फल की चिंता मत करिए, फल तो स्वयं ईश्वर अवश्य देंगे। और जब हम कर्म करेंगे तो कुछ न कुछ हमको जरूर प्राप्त होगा। और आज मैं अपनी बहनों को देखकर, उनके उत्साह को देखकर, उनके चेहरों को देखकर मुझे पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार से आपने समय-समय पर अपनी क्षमताओं से अपने <clears throat> प्रदेश का गौरव और सम्मान बढ़ाने का काम किया है, उसी प्रकार से हमारी सरकार का जो श्रेष्ठ उत्तराखंड का संकल्प है, उसकी सिद्धि के लिए भी, उसको पूरा करने के लिए भी, उसको लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए भी आप सब अवश्य अपना योगदान सुनिश्चित करेंगी। अंत में मैं अपनी मातृशक्ति के समस्त, चूँकि अभी जो एकल महिला के जीवन में आने वाली परेशानियां, उनके कष्टों का समाधान, उसके निवारण के लिए हम सरकार की ओर से भी, चूँकि सरकार भी उसमें आपकी सहभागी बने, आप अकेले नहीं हैं, उसको लेकर सरकार भी जागरूक है, सरकार भी आपके साथ है। तो मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना की मैं घोषणा करता हूं कि ये योजना चलाई जाएगी। और अंत में मैं अपने राज्य की समस्त मातृशक्ति को एक बार पुनः ये पूरा सप्ताह जो 8 तारीख को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है, मैं उसकी आपको सबको शुभकामनाएं देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद।